Hello friends, welcome to Indian GS. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं भारत की जो पंद्रहवीं राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी बनी है, इनसे रिलेटेड कुछ तथ्यों के बारे में जानेंगे जो कि जनरल नॉलेज के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है द्रौपदी मुर्मू जी का पिक्चर। अब आगे देखते हैं। 21 जुलाई 2022 को द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति चुनाव जीतकर 25 जुलाई 2022 को शपथ ग्रहण के साथ भारत की पहली आदिवासी राष्ट्रपति और देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बन गई। देश की कितने नंबर की राष्ट्रपति बनी है? ये है पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति बनी है और इन ये शपथ ग्रहण की थी 25 जुलाई 2022 को इन्होंने शपथ लिया था। अब अगला पॉइंट देखते हैं। राष्ट्रपति चुनाव में द्रौपदी मुर्मू के प्रतिद्वंदी मतलब ओपोजिशन में कौन थे? यशवंत सिन्हा जी थे इनके कंपटीटर में। अब अगला पॉइंट, राष्ट्रपति चुनाव में वोटों की गिनती कुल चार राउंड में हुई थी, मतलब टोटल चार राउंड में वोट की गिनती हुई थी, जिसमें कुल मिलाकर चार हजार सात सौ चौवन वोट पड़े थे। अब इस गिनती के वक्त 4701 वोट वैध माने गए, मतलब वैध थे, और तिरपन वोट जो थे वो अमान्य पाए गए थे। और इन चार हजार सात सौ एक, एक वोटों का कुल वैल्यू कितना है? ये है पाँच लाख अट्ठाईस हजार चार सौ इक्यानवे इसका कुल वैल्यू है। अब आगे देखते हैं। द्रौपदी मुर्मू जी को कुल दो हजार आठ सौ चौबीस वोट मिले और इनकी वैल्यू थी छः लाख छिहत्तर हजार आठ सौ तीन इनकी वैल्यू है। और यशवंत सिन्हा जी को कुल एक हजार आठ सौ सतहत्तर वोट मिले और इसकी वैल्यू है तीन लाख अस्सी हजार एक सौ सतहत्तर। अब अगला पॉइंट देखते हैं। द्रौपदी मुर्मू जी जो थे वो प्रतिभा पाटिल जो कि प्रेसिडेंट थी कब 2007 से लेके 2012 तक के बाद भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी है द्रौपदी मुर्मू जी। अभी तक हमारे देश में टोटल टोटल दो महिला राष्ट्रपति बन चुकी हैं। इनमें से एक है श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल और दूसरी है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी। अब आगे देखते हैं। द्रौपदी मुर्मू जी का जन्म 20 जून उन्नीस को हुआ था। कब हुआ था? 20 जून उन्नीस को हुआ था और उड़ीसा के मयूरभंज जिले के बेदापोसी गांव में हुआ था। मयूरभंज जिले के बेदापोसी गांव में हुआ था और यह संथाल समुदाय से ताल्लुक रखती हैं। इनके पिता का नाम स्वर्गीय बिरंची नारायण टुडू है और इनके पति का नाम स्वर्गीय श्यामचंद्र मुर्मू है।
इन्होंने रमा देवी महिला कॉलेज भुवनेश्वर उड़ीसा से आर्ट्स मतलब कला में स्नातक ग्रेजुएशन की पढ़ाई की है। अब आगे देखते हैं। यह वर्ष उन्नीस में भाजपा में शामिल हुई थी। कब शामिल हुई थी? उन्नीस में भाजपा में शामिल हुई थी और रायरंगपुर नगर पंचा पंचायती पार्षद के रूप में राजनीतिक करियर की शुरुआत की थी। जो रायरंगपुर नगर पंचायती पार्षद हैं उसमें से इन्होंने राजनीतिक करियर की शुरुआत की। अब अगला पॉइंट देखते हैं। भाजपा की टिकट पर रायरंगपुर सीट से दो बार यह विधायक रह चुकी है हमारे वर्तमान राष्ट्रपति जी। वर्ष 2000 में उड़ीसा सरकार में वाणिज्य और परिवहन राज्य मंत्री जो कि स्वतंत्र प्रभार बनी थी, जो उड़ीसा गवर्नमेंट है उनमें ये वाणिज्य या परिवहन राज्य मंत्री थी। अब आगे देखते हैं। उड़ीसा की विधानसभा ने उन्हें वर्ष 2007 के सर्वश्रेष्ठ विधायक के लिए नीलकंठ पुरस्कार से सम्मानित किया था। <clears throat> इन्होंने इनको उड़ीसा के विधानसभा ने। अब अगला पॉइंट देखते हैं। वर्ष 2015 से लेकर 21 तक ये झारखंड की पहली महिला राज्यपाल भी रह चुकी हैं हमारे झारखंड की, और ये 2015 से लेकर 2021 तक थी। तो ये था दोस्तों हमारे वर्तमान राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी के बारे में कुछ सामान्य जानकारियाँ जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, जानना चाहिए हमें। Thank you दोस्तों for watching this video. Video को लाइक, शेयर और कमेंट करके बताएं कि कैसा लगा आपको वीडियो, और सब्सक्राइब करना ना भूलें Indian GS को। और जो लोग नए हैं वो लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे इस चैनल के थ्रू। Thank you दोस्तों।